महालक्षमी की पुझा के लिए सामगरी दूपत्ति, अष्टगंद, गुलाप के फूल, प्रसाद के लिए फल, दूद, मिठाई, नारियल, पंचामरत, सुखे मेवे, शकर, पान, दक्सीना में जो भी आप चड़ाने चाहते हैं वो ये सारी चीजे अनिवारी रूप से लक्षमी पुझा में सामिल करनी चाहिए संकल्प यानि हम किस मनो कामना की पूर्ति के लिए ये पूजा कर रहे हैं उस बात का संकल्प, संकल्प लेने के लिए हाथ में जल ले, फूल ले और उसमें थोड़े से चामले डाल दे, इसके बाद जीजदिन हम पूझा कर रहे हैं उस वर्ष, वार, तिथी, उस जगे औ पर अपने नाम का उच्चारण करके वह जल जविन पर छोड़ देना चाहिए, अब जानिये लक्ष्मी पूजन की सरल विदी, किसी भी काम या पूजन को शुरू करने से पहले, श्री गणेश का पूजन अनिवारी रूप से किया जाता है, बगवान गणेश को इसनान करा वस्त्र अर्पित करें, गंद, पूश्प, अक्षत अर्पित करें, अब देवी लक्ष्मी का पूजन शुरू करें, माता लक्ष्मी की चांदी, पारत या इस्पटिक की प्रतीमा का पूजन सबसे अच्छा माना जाता है, जिस मुर्ती में माता लक्ष्मी की पूजा की ज उभलाए माता लक्षमी को अपने घर बुलाएं इसके बाद उन्हें आसन दे अब माता लक्षमी को इसनान किरा इसनान पहले 25 यह से पिर चलसे कराना चाहिए अब माता लक्ष्मी को वस्त्र चड़ाएं, वस्त्रों के बाद आबूसन चड़ाएं, फिर पुस्प माला चड़ाएं, सुगंदित इत्र अर्पित करें, अब कुमकुम से तिलक करें, अब धूप और दीपक जलाएं, इसके बाद माता लक्ष्मी को गुलाब के फूल जाना चाहिए 11 या 21 चावल अर्पित करें सद्धा नुसार घी या तेल का दिपक जलाएं आर्थी करें आर्थी के बाद परिक्रमा करें अब नेवेदि में जो भी प्रसादा परपित करने चाहते हैं वह अर्पित करें लक्ष्मी पुजा के दोरान ओम महालक्ष्मी ये नम् यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तक रपाय ऐसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद